हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने टू जेड एग्रीकल्चर के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब करें और पास में जो बेल आइकन आता है उसको प्रेस करें और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि कोई भी अपडेट आए उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले निःशुल्क प्राप्त हो जाए। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कृषि पर्यवेक्षक या कुछ जो भर्तियां हैं उसके रिगार्डिंग। तो आज की ये खबर है, ऐसी ही न्यूज़ प्राप्त करने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना और नोटिफिकेशन है उसको प्रेस कर देना। तो दोस्तों, द्वितीय श्रेणी शिक्षक आर ए एस दो हज़ार अठारह कृषि पर्यवेक्षक सहित अन्य का परिणाम नहीं, लापरवाही में उलझा प्रदेश के 10 लाख युवाओं का भविष्य। तो दोस्तों, आज की ये न्यूज़ है शिक्षा जो रो, रोजगार समाचार पत्र है उसकी न्यूज़ है सीकर की तरफ से पत्रिका न्यूज़ है। कांग्रेस सरकार की लापरवाही की वजह से प्रदेश में 10 लाख से अधिक युवाओं का भविष्य है वो सरकारी भर्तियों में पेच में उलझा हुआ है। राजस्थान लोक सेवा आयोग की ओर से आर ए एस दो हज़ार अठारह द्वितीय श्रेणी शिक्षक भर्ती व अंतिम परिणाम अभी तक जारी नहीं हुआ। दूसरी तरफ कृषि पर्यवेक्षक, महिला सुपरवाइजर व एन टी टी का परिणाम भी विवादों में उलझा हुआ है। इस कारण युवाओं का सरकारी नौकरी के लिए इंतजार बढ़ता जा रहा है। प्रदेश में कौन सी भर्ती अब तक अब से और किस वजह से उलझी है, राजस्थान पत्रिका की विशेष रिपोर्ट में पढ़िए। तो दोस्तों, स्टेनोग्राफर भर्ती संशोधित विज्ञप्ति का इंतजार। प्रदेश में अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड ने जुलाई 2018 में स्टेनोग्राफर के एक हज़ार पिचासी पदों पर भर्ती की विज्ञप्ति जारी की थी, लेकिन विधानसभा चुनाव के आचार संहिता की वजह से परीक्षा नहीं हो पाई। इसके बाद आर्थिक आर्थिक आधार पर आरक्षण की वजह से विज्ञप्ति संशोधित हो गई। कांग्रेस सरकार ने एक साल के बाद भी संशोधित विज्ञप्ति जारी नहीं कर सकी। इस वजह से तैयारी में जुटे युवाओं की परेशानी बढ़ती। द्वितीय श्रेणी शिक्षक भर्ती जो इंतजार। राजस्थान लोक सेवा आयोग 2018 में डेढ़ गुना विद्यार्थियों के दस्तावेज जमा कर लिए, लेकिन अंतिम चयन सूची अभी तक जारी नहीं की है। इस वजह से युवाओं को नौकरी का इंतजार है। और अगले स्टेनोग्राफर, वन रक्षक व पुस्तकालय अध्यक्ष की जो परीक्षा का इंतज़ार कर रहे हैं। तो दोस्तों, ये जो इनका इंतज़ार हो रहा है, पेपर आउट के बाद तिथि तय नहीं। तो चयन बोर्ड की ओर से हुई उक्त भर्ती का जयपुर सेंटर पर प्रश्न पत्र आउट हो गया था, लेकिन बाद अब भी इस तिथि घोषित नहीं की है। बेरोजगारों का कहना है कि पहले ही लगभग दो साल बाद परीक्षा हुई, फिर परीक्षा विवादों में उलझ गई। और महिला सुपरवाइजर व एनटीटी विवादों में उलझी। तो महिला व बाल विकास विभाग की महिला सुपरवाइजर, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सुपरवाइजर और एनटीटी भर्ती भी विवादों में उलझी हुई है। कई बेरोज बेरोजगारों के परिणाम के आस छोड़कर अब दूसरी भर्तियों की तैयारी में कर रहे हैं। बोर्ड ने जो अधिकारी हैं, अधिकारियों का तर्क है कि जल्दी ही इस मामले को निपटाया जाएगा।
एक्सपर्ट क्यू भर्तियों के लिए निर्धारित हो समय। तो दोस्तों रा, जो राजस्थान सरकार के सिस्टम हर समय में समय में निर्धारित हो, समय उनका निर्धारित होना चाहिए, लेकिन बेरोजगार बेरोजगारों के लिए होने वाली भर्तियों के लिए कोई समय सीमा निर्धारित नहीं है। सरकार को भर्ती की विज्ञप्ति जारी करते समय यह भी घोषणा करनी चाहिए कि यह भर्ती उस समय तक हाल ही में पूरी कर ली जाएगी। आरक्षण गलत सवाल व नकल गिरोह की वजह से कई भर्तियां न्यायालय में फंसी हुई हैं। सरकार को बेरोजगारों की राहत देने के लिए संघ लोक सेवा आयोग की तर्ज पर कैलेंडर जारी करना होगा। तो दोस्तों उपेन्द्र यादव अध्यक्ष राजस्थान बेरोजगार संघ। तो दोस्तों आज की अपडेट है, तो ये अपडेट ये देख सकते हो दोस्तों, आज की न्यूज़पेपर है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, ताकि कोई भी आगे का अपडेट आए उसका निःशुल्क आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से पता चल जाए। धन्यवाद।